नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता होगा कि उत्तराखंड के सीएम को लेकर हलचल तेज है, जहां हमने देखा कि तीरथ सिंह रावत ने तो अपना इस्तीफा भी दे दिया है। इसके बाद दोस्तों, राजनीतिक गलियारों में पूरी तरह से हलचल मची हुई है और किसी को समझ में नहीं आ रहा कि अब उत्तराखंड का अगला सीएम किसको बनाया जाएगा। और आपको बता दें कि विधानसभा का चुनाव भी एक साल बाद होना है, इस वजह से चुनाव आयोग भी थोड़ा असमंजस में है क्योंकि दोबारा उपचुनाव कराया जा नहीं सकता। और ऐसे में आपको बता दें दोस्तों कि पूरी तरह से हड़कंप इस वजह से मचा हुआ है क्योंकि आज बीजेपी की पार्टी जो है इसको लेकर बहुत बड़ा मंथन कर रही है। और आपको बता दें कि देहरादून पहुंच चुके हैं केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर। बोले, नए सीएम पर विधायकों से बातचीत के बाद होने वाला है फैसला। जी हां, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत के इस्तीफे के बाद राज्य में एक बार फिर से राजनीतिक अस्थिरता पैदा हो गई है। एक तरफ जहां सियासी गलियारों में उस चेहरे के लिए चर्चाएं तेज होने लग गई हैं जिसके सिर पर प्रदेश की सत्ता का ताज सजेगा, तो वहीं दूसरी ओर विपक्ष भी एक बार फिर से बीजेपी पर हमलावर हो गई है। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने शुक्रवार को राज्यपाल बेबी रानी मौर्य से मुलाकात कर अपना इस्तीफा उन्हें सौंप दिया। अब शनिवार यानी आज बीजेपी विधायक दल की बैठक में वर्तमान विधायकों में से ही किसी को विधायक दल का नेता चुना जाएगा। दिल्ली से लेकर देहरादून तक दिन भर चली मुलाकातों और बैठकों के दौर के बाद रावत ने रात करीब साढ़े ग्यारह बजे अपने मंत्रिमंडल के वरिष्ठ सहयोगियों के साथ राज्यपाल से मुलाकात करके अपना इस्तीफा सौंपा। जिसके बाद दोस्तों, जो केंद्रीय मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, वो भी दोस्तों देहरादून पहुंच चुके हैं और उम्मीद की जा रही है कि यहां पर एक बहुत बड़ी मीटिंग होगी और जिसके बाद ये फैसला लिया जाएगा विधायकों के साथ कि आखिर अगला सीएम उत्तराखंड का किसे बनाया जाए। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।